बीते कल सुब्बे बचे दासमी कलास ते पंजाब स्कूल से ख्याबॉट आते सीबीएसी दे नतीजे एलाने कहने क्रोना काले चालने बेशाकर स्कूल भी नहीं संथ खुलेते पेपर भी नहीं लेगे सान आते बच्यानी पड़ाई सिर्फ आलाइन ही होई सी इस दे जालन सुब्बे दा ओवराल नतीजा बहुत बढ़ी आ रहा थे हाई माक से 99% तो उपर है पर जीदा दी आतम वल्लब स्कूल दे नतीजे ठीक ना उन्दे कारन मापने बच्य रोस है कि स्कूल नों सेस्टमेंट दे नबर ठीक नहीं लगाएगे जरके उना दे इस तो पहला दे बहुत बजय नतीजे सा ना थे हुंदास मी बच्च ने ने मारे नतीजे क्या हूँ आइ को जब द्यार थें ने ता स्कूल डीचन पर जान वाले बच्च ने इससमेंट जयादा लगाई गई है बच्च ने मापने 25 रुपए पेपर फीस लेंड दे वी द बहुत ही दुखी मान देना लाये है श्कूल देचा दा साल था ही बड़े प्यार देना लाये उत्षा देना लोंदे सी कि कि साड़े बच्चा दा पर खेड़ा बहुत जड़ा सुरक्षेता है कि नदा एजूकेशन सिस्टम बहुत वजी आए गया है कि बच्चे थे पड़के कानू डॉक्टर बन गए जांको और अच्छे प्रफेशन देवे जान गए पर आज जड़ी कालदा रेल्ट आया दसवी आठवीदे वेच उदे नाइंटीफॉर सिगे नाइंठी वेच ए एसवार ओदे कटो का नाइंटीफॉर होने चीदे सिगे पर इना दी इंदलेकी करके बच्च अधे शिरफ 78 परसेंट आयें मैंनू यह नहीं समय लगदी कि इना ने केड़ा एज तरीका अपनाया है इतने स्कूल दा पिछले दो साल दा रगाट दे सावनाल ऐसे वार नमबर आई साथे वच्चाम धार केस्ते तो इह स्कूल दा पतानी बच्चाने रिख लेवत करते हैं लृत पने मेरे बच्चे नो मैं डॉक्टर प्राइब करता है कि त्यान देता जाए क्योंकि बच्चाने लाइफ दा मसला है जड़े बच्चा ने कहां अनारंग सांदा बेटा इनना आवदा सुरूनी ऑस्पिटल जिरे देविचे मेडिकल लाइन देविचे इनना बहुत बड़ा जड़े सेवा करें कोवर दे बड़ी सेवा किती हुँन एनना था एक सपना सी चुरू तो मनों कहिंदे देजी मेरे दोस्तने कि मेरे बच्चे नो मैं डॉक्टर प्राइब हुन आज जए बच्चे देट अटाली पसंट नबर देते नारंग साथे बेटे दे की काल नों जड़े मेडिकल आज जान कालनों को यह दी मेडिकल एजूकेशन हो पागी मैं नी समय दया एक ता सिर्फ आपना कहाँ कि दे अपनी जड़ाइए उल्डा आज चीहाँ पागी मेरा नाम प्राइब मेड्लारी जड़ेशा इस कूल नार्श बड़ोगाए पह्ता दे घरले से कालों आज जड़े फाड़ प्रेसंट ते आगे ऐसी साठी बारां झार भारें साठी पेजिया इस्छीर ता स्वूल आज आर्वी जिए शोडे जी सारे पेर्स्ट कखे होए ने इना देबचे नर्स्री तो लेके करें तीर हैं तीर घंठ तक सारें रिजल्ट बदीर हैं पर ऑन मेरे बच्के से 8th Class से 5th Class से 90% मार्क्स है 8th Class देवें 2 परसंट है 10th Class देव falti 8% देते है जो दो कै कोई अग्जाम नहीं हो जिते हैं उल्हा विना नियू कोविड ससर ना उन पता ही है कर चाल रहे हैं यह हो जा केड़ा टेस्ट इनना ने लिया है जिन्दा 82 तो डिरेक्ट 48 ते आजेगा सानुए दसन कैसी केड़े स्कूल चे जाके 48 प्रेंट देना अले अडिमेशन दो आईए बच्चे नो अगो अशी प्रशाशन को लगेगे ना दे लिड़ा इसे प्रशाशन उननों पुछा गया था उनना तो कोई जिवाब है नहीं इस चीज़ा सारे को लो पच्ची-पचीज और पिया एक्जाम फीज लगी और केड़े एक्जाम हो इने किते लगे इने कोई जवाब दी रहा ह इननने को लो असेसमेंट बना दाना ना सासिभ सी इंणने कोई बनाने कुछ धया कुछ इद लिड़ी उपर बेजी ँनना ने वो इनने गल्थ एसेसमेंट पर मेजन करके ही सारा कुछ हो जा करूंगा सिंगला जी ओनु एजूकेशन मिनिस्टर कह एस वा ट्यान देन जेग आप पैसे जित्ते ने उन भी बलान इनने नहीं जिते एक लेडिकेशन देने इसचीज़ आए जवाब जसन के किसने पैसे मंगें न को लो तुसी ज़सो एक पॉसीबल है गया ओनलाइन सारा को जा रहा है ओनलाइन सब्सक्राइब और अल्लाइन सब्सक्राइब और सब्सक्राइब कोछ भी करना प्या इनना मैं करूंगा कि कटिया स्कूला नो बंद कीता जाए ताके बच्चे देना कोई खलवाड ना कर सकना आज बच्चे डिप्रेशन चने जे कोई मिस अपनी उंदी है कि है कोई बच्चा कुछ करदा है जुम्मेबार बनने के स्कूल वाले इनना पुछ कोई पेला तशी एक कंटाय से बेठे रहे हैं सानु मिलन वाला कोई नहीं यह थे जी किसे ने बलाया नी आज शी दासवरी जहां पुछ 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 जा जाके जी बलाने जी तुसी रुको जी जदो सी दासल फीसा दिती हैं दासल फीसा लेनिया जी जिए और दो सी अच्छी जी जी है जुए भी एंदा हाल साथे बच्चे परानी परसेंट आज नु चोके उन दे स्कूल बंग ने तो अनु पता गौवर्मेंट स्कूल लेवं जिते बच्चे स्कूलां दे मिए गए निए उत्थों दे बच्चे दे 91% मार्स आए ने ओ किमे आए ने असेश्मेंट दे आए ने पिछले रिजल्ट को दे वेक के आए ने उसमें हमने जो भी रिजल्ट बनाया है वो बिल्कुल विदिन नॉर्म्स जो CBSE से हमारे पास हैं उसके तूबन है और सेकेंड तिंग जो इनको लग रहा है कि शायद हमारे बच्चों के साथ गलत किया गया है वो इनके बच्चे नहीं वो हमारे स्कूल के बच्चे हैं हमारे बच्चे हैं तो इनका तो एक बच्चा है हमारे सारे बच्चे हैं तो हम उनकी पॉजिटीवी रिपोर्ट देनी चाहेंगी और जितने उन्होंने मेनत किया जो डिजर्ब करते थे एक्च्वल में वो ही मार्च्स उनको दिये गए हैं कुछ स्कूल ने हो सकता है किसी मैथर को यूज करते हुए अच्छे नंबर बच्चों को दिये होंगे बट हम ऐसा कोई फेक काम नहीं करना चाहते और जो टीचर्स जो उनको इंचार्ज पड़ा रहे थे वो भी आपको भी क्लियर करेंगे उन टीचर्स ने भी बहुत अच्छे से उन पे जितनी मेहनत की और जो जो बच्चा ओफ-लाइन दे रहा है हमें भी बता है कि ओन लाइन में वो कुछ मिस जो हैं चीजें यूज करके भी अपने मार्क्स गीन कर सकता था तो इस वजह से हमारे पास वह भी क्लार्टी है अगर किसी बच्चे को फिर भी लग रहा है तो हम दुबारा जो भी क्रेट उसमें से एक दो बच्चे थे कॉमलपी फर्स रही है और सेकिंड नमबर पे एक लड़की है उर्वशी और हमेशा पिछला सेशन का भी अगर रजर्ट चेक करते हो तो यह दो बच्चों में हमेशा कॉम्पीटिशन रहा है कभी वो फर्स्ट कभी वो सेकिंड तो ऐसा अभी मेरे टीचर्स भी आपको बताएंगे जो बच्चे ज्यादा पैनिक हो रहे हैं वो बच्चों को भी पता है कि हम स्टेंड वहां नहीं करते वो अपने पैरेंट्स को मेरे खिया से मिस्गाइड करना चाहते हैं कि स्कूल वजा बन गया उसकी एक्चिल वजा हूँ पॉर्डिंगे अपना रिजर्ट त्यार करें जो विदिन नॉर्म से हैं तो उसमें हमारा हंडर्ड परसेंट हम शियोर है कि हमने रिजर्ट पे कोई भी जो है बच्चों के डिजर्व करते थे वही मार्क्स लगाए गई है तो अब टीचर्स भी करते हैं प्रोज पॉर्ट